ये हैं दुनिया की नौ सबसे बड़ी बिलिया और इनसे ख़दरनाग जीव कोई हो ही नहीं सकता बड़ी बिलिया यानि की बाग, शेर, चीता जैसे जीव पूरी दुनिया में पाये जाते हैं दरसल हर प्रजाती अपने आप में अलग और खास भी है और बर्फ में रहने वाला स्नो लेपर्ड जो अफगानिस्तान के पहाडों पर बक्रियों और भीडों का शिकार करता है वहीं बबर शेर जो अफरीका और भारत में हिरनों और जंगली भेंसों का शिकार करता है हर प्रजाती अलग है लेकिन हर प्रजाती बिली ही कही जाती है दरसल ये घरेलू बिलिया नहीं है आए जानते हैं दुनिया की नौ सबसे खतरनाक और बड़ी बिलियों के बारे नमबर नौ पर आता है क्लावडी लेपर्ड दरसल क्लावडी लेपर्ड को विग्यानिक भाषा में न्यू फैलिज नेबुलोसा कहते हैं दरसल स्मिथ सॉनियन नैशनल जू के मताबिक ये लेपर्ड की प्रजाती से नहीं है लेकिन इसे लेपर्ड नाम दिया गया है दरसल लेपर्ड से चोटी होती है और ये 3.4 फीट लंबी और करीब 25 किलोग्राम वजन तक हो सकती है ये बिल्ली नेपाल और चीन से लेकर पूरे दक्षिन पूर वेशिया में पाई जाती है वहीं इनकी संख्या शिकार की वज़ा से लगातार घट रही है और ये कई तरह के जी जैसे कि बॉब कैट बॉब कैट इस प्रजाती की सबसे चोटी बिल्ली है और ये घरेलू बिल्ली से थोड़ी ही बड़ी होती है जबकि यूरेशन लिंक्स आकार में 4.3 फीट लंबी होती है इनका वजन दिक्तम 36 किलोग्राम हो सकता है और इनकी खास पैचान होती है इनक इसलिए मध्य एशिया अफगानिस्तान और चीन के पहाड़ों पर रहते हैं इनकी संख्या काफी कम है इसलिए इने बिचाने के प्रियास अंतर आश्रे स्थर पर चल रहे हैं स्टों लैपर्ट दरिसल 4.3 फीट लंबा हो सकता है और इसकी पूंच 3.3 फीट तक लंबी होत आती है करीब 7.6 फीट इनका वजन करीब चुरिंजा किलोग्राम तक होता है और याम तोर पर जंगली भेडों बक्रियों आधिकार शिकार करते हैं कई बार इनसाने भस्ते में गुसकर भी शिकार कर लेता है क्योंकि जंगलों में इनसानों के दखल अंदाजी बहुत ज्य 5.5 फीट तक हो सकती है जिसमें पूंच भी शामिल है और इसका वजन 75 से 125 किलोग्राम तक होता है ये निर्भर करता है कि उसकी उम्र और खान पान पर भी और ये आम तोर पर उत्तरी पूर्वी और दक्षनी अफरीका में पाया जाता है वहीं एशियाई देशों में ये सि और ये मध्यमकार कि किसी भी जीव को खा भी सकता है ऐसा माना जाता है कि किसी समय धर्ती पर जाइंट चीता गूमा करते थे 2011 में विग्यानिकों ने जीओर्जिया में एक 18 लाग साल पुराना जाइंट चीता का जीवाशम खोजा था और जिसका वजन करीब 110 किलोग्राम का था नमबर पांच पर आता है प्यूमा प्यूमा को विग्यानिक भाषा में प्यूमा कॉन कलर केते हैं ये आम तोर पर अमेरिका, अलास्का, कैनिडा और दक्षिन चिली में पाया जाता है इसे कई नामों से बुलाया जाता है जैसे की कोगर, मांटेन लायन और पैंथर वहीं पियुमा उत्री अमेरिका में सिर्फ फ्लॉरिडा में पाय जाते हैं लेकिन बहुत कम संख्या में शिकार की वज़ा से अमेरिका में इनकी अबादी लगातार कम हो रही है और ये आठ फीट तक लंबे हो सकते हैं इनका वज़न 59 से 68 किलोग्राम तक होता है ये आम तोर पर हि इनकी लंबाई 6.2 फीट तक जा सकती है जिसमें के पूंज के लंबाई 3.3 फीट तक होती है यानि के कुल लंबाई इनकी 9.5 फीट तक होती है और इनका वज़न करीब 75 किलोग्राम होता है लैपर्ड पर कई बार बड़ी बिलियां हमला कर देती है जैसे कि शेर और बाग इसलिए लैपर्ड इन से बचने के लिए अलग समय में शिकार करता है यह किसी बी तरह के मध्यमकार के जीवों का शिकार करते हैं जैसे कि हीरन और एंटिलोप नमबर ट्री पर आता है जैगवार जैगवार का विग्यानिक नाम पैंथेरा आन का है और यह अमेरिका में पा अरिजोना और न्यू मेक्सीको से खत्म हो चुकी है और इनकी लंबाई 5-6 फीट होती है जबके पूंच मिलाकर यह 9 फीट तक हो जाते हैं और इनका वजन करीब 100 किलोग्राम तक होता है और यह शिकार के लिए हिरन बंदर या मचली को खाते हैं नमबर दो पर आते हैं के साथ रहते हैं नर्शेर हमेशा मादा शेर से बड़ा और ताकटवर होता है उसके सिर के चारों तरफ जबरीले वाल होते हैं और इनकी लंबाई 10 फीट तक जा सकती है इनका वजन 500 किलोग्राम तक पहुन सकता है और शेर आम तोर पर अफ्रीका के बॉट्सवाना तंजा कानिया मध्य अमेरिका गनराजियों और भारत के गुजरात स्थित्गिर में पाया जाता है दरसल ये हिरन एंटिलॉप से लेकर जैबरा या फिर भैंस तक का शिकार कर लेते हैं नमबर एक पर आता है बाग बाग दरसल बिल्लियों के प्रजाती के सबसे बड़ी बिल्ली ह होती है और इनके गोल्डन और काले रंग की पटियां इन्हें जंगल के सबसे पसंदीदा जानरों में से एक बनाते हैं पूर्ण विकसित बाग 10 फीट तक लंबा हो सकता है और इसका वजन शेर से ज्यादा होता है दरसल ये करीब 300 किलोग्राम का होता है और ये प्यूमा स इसमें की भारत, इंडोनेशिया, पूर्वी, रूस और भुटान के पहाडों पर इन्हें देखा जा सकता है वहीं ये फूर्ट शेन में सबसे उपर बैटने वाला जीव भी है जो के हिरन जंगली सूर समेथ कई प्रजातियों के जीवों का शिकार आसानी से कर लेता है और